जिम करके घर लोट रहे मनीश ने जब रेलवे ट्रैक को क्रोस किया तो उसके साथ हुआ एक खौफनाक दर्दनाक हादिसा किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि सुबह 5 बजे जिम को निकले महज 21 वर्षी है मनीश जब वापिस लोटता है तो उस वक्त जो है रेलवे ट्रैक को क्रोस करता है रोस की तरह लेकिन अचानक से एक तेज रफतार ट्रेन आती है जिसकी चपेट में वो आ जाता है और एक दिल मामला बताया जा रहा है और उसके बाद जो है पुलिस मौके पर पहुचती है तफ्तीश जो है मौके की करने की कोशिश की जाती है तो पता चलता है कि मनीश है उसके घरवालों को सूच ना दी जाती है बताया जा रहे किसी सैलों में काम किया करता था महज 21 वर्ष उसकी उ जाता है और उसकी मौत हो जाती है उसकी जीवन लीला महज 21 साल की उम्र में समाप्थ हो जाती है अक्सर ऐसी खबरे दिखा के आप लोगों से अपील की जाती है कि थोड़ा एतियात बरती है इतनी जल्दबाजी मत करें रेलवे ट्रैक्स को क्रोस करने की कोशिश मत किजिए अब भी भी आप देखेंगे कितने लोग याँा पर रेलवे ट्रैक्स करोस करते हों नजर आ रहे हैं जब भी हम आपको खबर दिखाते हैं आपको हमेशा अपील करते हैं कि मत करिए मतलब ठीक है इतनी पट्रिया बनी हुई है वैसे ट्रैक्स बने हैं वहासे आप लेकिन सिर्फ रास्ता कम होगा इसके लिए आप यहां से जाते हैं आप सोचे कि कई बार कोई बाहर का व्यक्ति होता है हर बार हमें टाइमिंग नहीं पता होता है ट्रेन किस टाइम आएगी और वो अचानक से आजाए और सोचे कि थोड़ी देर जो मतलब आप चारे कि जी आरपी थाने से सब इंस्पेक्टर हमारे साथ है उनसे एक बार बातचीत करते हैं जाद से जाद से जाद सूचना लेने की कोशिश करते हैं जी आरपी थाने से सब इंस्पेक्टर बलवान सिंग हमारे साथ मौके पे सर क्या कुछ पूरा इवेंट आया था एक बार बता तो सर पैदल था या किसी वाहन पर मौजूद था पैदल था और कहा का मामला है कहा पर हुआ है यह हादसा यह लड़के का नाम था मिनीश कुमार पुत्तर रामकुमार वारनम हर्दो जाहिल शिंग कलोनी गरॉंडा थाना गरॉंडा जिला पानीपत का सथाई वाशी था जो स कैसे मतलब रोज ही ऐसे रेलवेड ट्रैक क्रोस किया करता था रोज होता है इत्वाक से हो गया घड़ी का जान रहा और चपेट में आने से जो है नौजवान यूवक जो हैं कितनी मौत हो जाती इस तरीकी से पुलीस तो बार बार भी अपील करते हैं और आलाउसमेंट कराते हैं और बिल्कुल आप लोग शुन सकते हैं किस तरीके से 21 साल का मनीश जो की घरोंडा का रहने वाला है रोज की तरह पांच बजे सुबे जिम के लिए निकल जाया करता था पैदल था और किस तरीके से रो पेलवे ट्राक क्रोस करके पैदल निकला करता था और उसी वक्त जो है एकदम से तेज रफ्तार ट्रेन आ जाती है जिसकी चपेट में मनीश आ जाता है और एक दिल धहला देने वाली घटना हो जाती है उसकी जीवन लीला वहीं पे समाप्त हो जाती है उसके बाद परिवार म पुलिस मौके पर पहुचती है परिवार को वहां पर बुलाया जाता है अभी फिलाल के लिए शव को पोस्ट मॉटम के लिए कलपना चावरा मौचरी हाउस में जरूर रखवा दिया गया शव का पोस्ट मॉटम होगा लेकिन अक्सर जब भी ऐसी खबरे दिखाते हैं लगात लेकिन जो पट्रियां बनी होगी है आप वहां से जाए इस तरी के से रेलवे ट्रैक क्रोस मत करें और अगर कर भी रहे तो कम से कम इंतजार करें एहतियाद बरती है वैसे तो रेलवे ट्रैक आप लोगों को क्रोस करना ही नीचे क्योंकि सोचे वो महज 21 वर्ष का नोजव होगा कि वो इस तरीके से जिम जाएगा और उसके बाद उसकी जो शव है वो घर पे आएगा तो बहुत ही कई ना कई दिल दहला देने वाली घटन है लेकिन इस सब में एक सबक चुपा हूँ है जो आप लोगों को सीख लेने की जरूरत है जो भी इस वीडियो को जादर से